नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल BDP investment में। आज के इस वीडियो में मैं कुछ बेहतरीन स्टॉक के ऊपर डिस्कस करूंगा दोस्तों, और उसमें काफ़ी अच्छे लेवल आए हैं, तो उसमें आगे क्या उस स्टॉक में अंदर रणनीति होनी चाहिए उसके बारे में दोस्तों स्ट्रेटेजी डिस्कस करूंगा। और अभी पहले मार्केट की थोड़ी बात कर लेते हैं। मार्केट में कोरोना की वजह से बहुत ही ज़्यादा उथल पाथल हो रहा है। एक दिन मार्केट गैप अप ओपनिंग हो रहा है तो दूसरे दिन गैप डाउन हो रहा है, और गैप डाउन हो रहा है तो काफ़ी अच्छा पॉजिटिव होके डे हाई पे ऊपर क्लोज होता है, तो दूसरे दिन नीचे ओपन होता है, बहुत ही अप एंड डाउन मूवमेंट आता है वॉलेटाइल, और फिर काफ़ी गिर के बंद होता है दोस्तों। अभी इंडिया में प्रॉब्लम है कोरोना की वजह से, जो ऑक्सीजन की सप्लाई की कमी है, और उसके ऊपर काम करने के लिए काफ़ी पॉलिटिकल पार्टियां और सेंट्रल गवर्नमेंट भी काफ़ी कुछ हेल्प कर रही है, और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी काफ़ी अच्छी मीटिंगें की है। तो उसका क्या आउटकम आता है वो हमें नेक्स्ट वीक में पता चलेगा। बट अभी जो न्यूज़ के हिसाब से मार्केट अप एंड डाउन हो रहा है और कोरोना का जब तक पीक नहीं बनता तब तक मार्केट में स्टेबिलिटी नहीं बनेगी दोस्तों। जिस दिन पीक बन गया, जो ICMR की रिपोर्ट के हिसाब से मई में बनना चाहिए, तो मई मिड के आसपास होना चाहिए, तो वो जब तक नहीं आता है, और वो तो सिर्फ एक अनुमान है, जब तक वो प्रॉपर पीक नहीं दिखता है अपने को तब तक उसके ऊपर प्रॉब्लम रहेगा। और ये बेड्स और ऑक्सीजन सप्लाई में अगर सब स्टेबिलिटी आ जाती है तो आगे काफ़ी अच्छा व्यू बन सकता है। आज जो स्टॉक के ऊपर बात करना वाला हूँ उसमें पहला स्टॉक है जिंदाल स्टील एंड पावर। दोस्तों जिंदाल स्टील एंड पावर अगर आप मेरे चैनल में पहले से जुड़े हुए हैं तो ये स्टॉक मैंने 164 के ऊपर रेकमेंड किया था, और दूसरी बार जब ये वीकली चार्ट के ऊपर दोस्तों ब्रेकआउट आया था 373 375 के ऊपर, तब ये स्टॉक दोबारा हमने इसमें पोजीशन बनाई और ये स्टॉक अभी ऑलमोस्ट 437 का क्लोज दिया है और वीकली जो हाई बनाया है वो 449.50, यानी कि अपने को ऑलमोस्ट 80 पॉइंट्स का अच्छा मूवमेंट मिल चुका है 3 वीक के अंदर ही दोस्तों। अब इसमें आगे क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, तो उसमें मैंने ऑलरेडी रेजिस्टेंस लेवल जब समझाया था तभी बताया था 475 का। और ये साइक्लिक स्टॉक है दोस्तों। अभी जो स्टील का जो कमोडिटी है वो काफ़ी अच्छा रुझान है, मार्केट में डिमांड अच्छा है, उसकी वजह से बढ़ रहा है। एक लेवल के ऊपर आपको प्रॉफिट इस स्टॉक के अंदर बुक कर देना पड़ेगा, वरना इसमें बहुत बुरी तरह से फंस सकते हैं आप। मैं इसका लॉन्ग टर्म आपके लिए चार्ट रख लेता हूं तो आपको समझ में आएगा। एक साइकिल ऊपर होता है, 2007 में ऊपर था, 8 में नीचे आया, 10 में 9 में ऊपर गया, फिर बहुत ही नीचे आ गया 16 में, और फिर अप एंड डाउन करके अभी ऊपर जा रहा है दोस्तों। तो जब तक ये स्टॉक में साइक्लिक मूवमेंट अच्छा अपवर्ड है तब तक कमोडिटी में इसमें बने रहना चाहिए, उसके बाद इसमें प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर देनी चाहिए दोस्तों। तो अभी नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल वो 475 का है। अब बात करते हैं MOREPEN LAB के बारे में दोस्तों। MOREPEN LABS बहुत ही अच्छा और तगड़ा रिटर्न देने वाला स्टॉक दोस्तों। 27 से 28 रुपीज से मैं अपने चैनल के ऊपर रेकमेंड कर रहा हूं। और आपको पता है कि जब लास्ट वीक में मैंने वीडियो बनाया था तब बोला था ये रेजिस्टेंस लेवल जब टूटेगा तब हमें काफ़ी अच्छा अपने को मिल सकता है। ये आप देख सकते हैं वीकली चार्ट के ऊपर ये वीक में दो जो रेजिस्टेंस लेवल थे वो सारे तोड़ दिए हैं दोस्तों। और अभी स्टॉक बहुत ही 50 रुपीज़ के आसपास क्लोज कर दिया है। और आज जो हाई बनाया था स्टॉक ने वो 55.35 का हाई बनाया है दोस्तों। तो स्टॉक ने काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिया और हमें काफ़ी अच्छा रिटर्न मिला। अगर हमें इसके जो टारगेट देखने हैं तो मैंने पहले भी आपको इसके टारगेट बताए थे रिट्रेसमेंट लेवल के हिसाब से, तो अभी मैं दोबारा आपको बोल रहा हूँ कि ये जो रिट्रेसमेंट लेवल हम देख रहे हैं उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो टारगेट 67 के आसपास दोस्तों आ रहा है। आप देख सकते हैं जो 161.8% का रिट्रेसमेंट है वो 67 के आसपास आ रहा है। और जो मैंने रेजिस्टेंस लेवल भी जो 2002 में बना था उस हिसाब से 71 का रेजिस्टेंस वहीं पे आ रहा है दोस्तों। तो वहां पे आसपास प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी सी आ सकती है, पर फंडामेंटली बहुत ही अच्छा स्टॉक है और कोरोना की वजह से ये स्टॉक भागेगा दोस्तों, क्योंकि जो पल्स ऑक्सीमीटर जो है ये एक जो प्रोडक्ट है वो ये इस कंपनी के पोर्टफोलियो में है दोस्तों, जिसका डिमांड अभी बहुत ही हाई है दोस्तों। ये सडन राइज का रीजन सारे फार्मा स्टॉक में रैली आई है उसकी वजह से ही है दोस्तों। अब जो स्टॉक के ऊपर बात करना वाला हूं वो है LINCON PHARMA दोस्तों। LINCON PHARMA आपको पहले भी ये चैनल के ऊपर मैंने डिस्कस किया हुआ ये स्टॉक जब प्रमोटर ने बाय किया था ई लेवल के ऊपर, तब मैंने बोला था अगर पॉजिटिव क्लोज देता है तब भी हम इसमें बने रहेंगे। बट दोस्तों क्लोज जो आया वो नहीं आया, हमारे हिसाब से पॉजिटिव क्लोज नहीं आया और ये स्टॉक फिर से नीचे गया और फिर अभी जो आया है वो पॉजिटिव क्लोज दिया है दोस्तों। ये जो लाइन है मैंने खींची हुई है क्योंकि बहुत टाइम 2018 में इवन उसके आगे भी आप देखोगे इस लाइन के ऊपर क्लोज करने के लिए 2018 जनवरी, 2017, उससे भी आगे देखिए 2016, ये जो लाइन है उसके ऊपर जब भी मूवमेंट आया है तब अच्छा रिजल्ट मिला है दोस्तों। लास्ट एक बार आया बट हमें जो इंट्राडे पोजीशन थी वहां पे पोजिशनल पे काफी अच्छा मूव आया था सितंबर में, बट जब प्रमोटर का जो आया न्यूज तब दूसरे वीक में काफी पिट गया स्टॉक जब प्रमोटर ने बाय किया था। और अब जो ये स्टॉक है सारी फार्मा स्टॉक में रैली चल रही है तो इसमें ब्रेकआउट आ चुका है दोस्तों, वॉल्यूम भी ठीक ठाक है दोस्तों। तो अभी जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है दोस्तों वो अराउंड 312 का है दोस्तों। तो अभी यहाँ पे नज़दीक जो है अपना 250 का स्टॉप लॉस आप सपोर्ट लेवल है उसी के आसपास आप बाई करके इसमें लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं अगर आपके फाइनेंशियल एडवाइजर इसमें सलाह देते हैं। ये मेरा पर्सनल व्यू है दोस्तों। और कंपनी फंडामेंटली काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स भी है। तो अभी फार्मा जो सेक्टर है वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी में है दोस्तों, सारे स्टॉक भाग रहे हैं, अच्छे हो या बुरे हो तो, बट ये बहुत ही सस्ता स्टॉक है फार्मा के सेगमेंट में, तो आप इसको वॉच लिस्ट में डाल सकते हैं दोस्तों। और अगर आपके निवेशक आप जो है आपके फाइनेंशियल एडवाइजर इसमें सलाह देने की बोलते हैं तो आप उसमें निवेश भी कर सकते हैं दोस्तों। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much दोस्तों।